सतना शिरी वाहे गुरू साहिब जीयो परम सनमान्यो गुरूरू गुरू खाल्चा सा संगजी वाहे गुरू जी का खाल्चा वाहे गुरू जी की फते राजा बिक्रम बड़ा दानी होया है जो किसे आयाती थी नूँ खाली नई सी पेई दा एक इच्छा तारी साप जंगल विचरेंदा सी एक वारी अचानक ही उस जंगल नूँ आग लाग गई आगदा से एक सापनू लग गया जिसते सब बड़ा तडपया ते कोई ठंडी था लबन लगा पर ठंडी था उसनू ना लबी किसे दुझे इच्छा तारी सापने केहा राजा बिक्रम जी दे हिर्दे विच शांती दा कॉंड है उस जगा ते दो कड़िया निवास करें ता तेनू शांती आजाएगी राजा बिक्रम बड़ा दानी है ओ तेनू निवास ले जरूर जगा दवेगा उसी वेले ओ साप राजे बिक्रम दे द्रवाजे ते आके बैठ गया राजे ने उस साप तो पुझे आ देवता जी एथे बैठन दा तो अड़ा की कम है साप ने केहा आपने अंदर बैठन लई जगा देओ जिस्ते मेनू शांती आजाए वजीर अते सारे रिष्टेदारा ने राजे नू मना किता फेर वी उपकारी राजे बिक्रम ने चार पहर अपने अंदर रहन लई जगा देदती अंदर जान्देया सापनो अजेही शांती आ गई जो बाहर निकलनते जी ना करे राजे बिक्रम नेवी दवाईया अधनाज उसनों बाहर ना कड़िया सापदे अंदर रयान करके राजा कोड़ी हो गया जिसते सारे संबंदी गिलानी करन लग पए उसी विले राजा अपने राजबा अगनु छाट के गंगा किनारे जा पैठा ओथों दे लोग भी राजा पर गिलानी करन लग पए विहो करके किसे विले राजे नू विहोशी आजाया करे आखिर दुखी होके राजे ने गंगा वेच डूबन दा ख्याल कर लेया इतने नो किसे दूसरे राजे दे सिपाईया ने उस जगा ते आके उसनो फाड लेया ते अपने राजबे चल लिजा आके राजे दे पेश कर दता क्योंके उस राजे दी छोटी लड़की हमेशा अमरत विले उठके प्रभू दा पजन कर दी हुंदी सी ते प्रभू उत्ते द्रड विश्वाश रख दी सी के सब दी पालना कारनवाला एक प्रभू ही है उस लड़की दा पिता बड़ा हंकारी सी उस दिया गल्ला सुनके उस उते खोश नहीं सी एक दन उसने लड़की दो पुछया तू किस दे आसरे रिंदी है लड़की ने कहा मैं प्रमेशर दे आसरे रिंदी है उस दे पिता ने कहा नई तू मेरे आसरे रिंदी है मैं ही तेरी पालना करदा है उस दिल लड़की ने कहा तुसी नहीं पाल दे सब्दा पालक प्रमेशर है शीरी गुर अर्जन देव सहब जी ने शीरी सुख्मनी सहब वेच लिख्या है मानुक की टेक बिर्थी सब जान देवन को एक ए भगवान एगल सुन देया सार ही राजे ने गुसे बेचा के कहा तेरा व्या किसे कोड़ी नाड कर देयांगा फिर देखांगा ओहो प्रभू तेरी केमे पालना करेगा बार आके स्पाईया नू केहा कोई कोड़ी पुर्ष लब के लियाओ उस नाड में छोटी लड़की दा व्या कर देयां स्पाई फिर दे फिर दे गंगा दे पहुंचे राजे बिक्रम नू देखके उसनू फटके अपने राजे दे सामने पेश कर दता राजे ने अपनी लड़की दी शादी उस कोड़ी नाल करके देश निकाला दे दता राजा बिक्रम अठे पहर बिहोश रहा करे उसनू पता भी नहीं के मेरी शादी इस नाल होई है जा नहीं लड़की महाराजा बिक्रम जी नू टोकरे वेच पाके फिर्दी रही अते सेवा कर दी रही सेवा कर देयां कर देयां छे महीने बीट गए एक दन राजे नू एक ब्रेच दे हेठा सुआ के राज लड़की पाठ कर रही सी उस पाठ दे सद के ओथो एक सापने निकल के राजे बिक्रम नू बिहोशी देख के बहुत अफसोस कीता ते पेट वेच रहन वड़े सापनू केहा ए नीच तु बाहर निकला नहीं ता इस राणी द्वारा बूटियां खुआ के ते नू मरवा के बाहर कड़ देयांगा उसने केहा मैं बार नी निकलांगा पजन पाठ दे सद के उस जगा तो जड़ा सप निकलया सी उसने राणी नू केहा हे राणी तू कोई फिकर ना कर राजे बिकरम ने अपने पेट अंदर इस सापनू चार पहर रैन वास्ते जगा दिती सी पार इह बार ने निकलया उस दी व्योव नाग इह कोड़ी हो गया है जो मैं दसदा हाँ ओ बूटियां इस राजे नू खुआ ता इह सब टुकडे टुकडे होके बाहर आ जाएगा ते राजा बिकरम बिलकुल राजी हो जाएगा एगल सुनके राणी ने बूटियां दी तलाश कीती बूटियां लेा के कोटियां ते अपने पती राजे बिकरम नू पिलाईयां जिस तरह ही उसने बूटियां पिलाईयां ता अंदर वाला साप मार के टुकडे टुकडे हो के उल्टियां द्वारा बाहर निकलाया इतने विच राजे दी बिहोशी दूर हो गई ते सुरता आ गई अखांदे खुलन ते अपने सामने राज लड़की नों बैठा वेख के पुछया तूं कौन है उसने कहा मैं आप जी दी तरमपत नहीं हां जाद उसने अपनी सारी कहा सुनाई ताद राजा विक्रम जी बड़े प्रसान होए उसनों अपने नाड लेया ते राज महला विच रैन लगपए ते उस राणी दा दरजा साब तों उच्चा रख्या एंजो हो प्रभू आपने सेवक दी पालना करनवाला है अते अपने सेवक दी रख्या करनवाला ह सेवक को प्रभ पालन हारा सेवक की राख्या निरंकारा अपने सेवक नू प्रभू आप ही मापे ओवालन पालनवाला है निरंकार वाहिगुरू सेवक दी हर्था ते इज़त राख्या है सगल समगरी ग्रह जाकै पूरण प्रभ के सेवक दूख न चूरण हे पाई जिस प्रभू दे कारविच जीवाँ आसते सारे पदारत परे पैरेंदे हन जिस दे सेवकानू कोई दुख कोई चोरे पो नी सकदे ओट गही निर्पहो पद पाईया सास सास सो गुण निद गाईया है ते जिस दा आसरा लेया ओ आत्म के दरजा मिल जानदा है जिथे कोई डर दबा नहीं पा सकदा सास सास सो गुण निद गाईया है हरेक सादे नाड गुणा दे खजाने उस प्रभु दे गुण गांदे रίνा चाईदा है प्रभ की सेवा जन्रकी सोभा काम करोद मिटे तिस लोब भा प्रमात्मादी पक्ती नाड प्रमात्मादे पगदी बडेयाई लोक परलोक वेज हुनदी है उसで अंद्रों काम करोद लोब आदकवकार मिट जान्दे हन, नाम तेरा जानकै पंडार, गुण गावे प्रभ दर्स प्यार, हे प्रभु तेरा नाम तन, तेरे पगतां दिख जान्ने विच परपूर्रिंदा है, हे प्रभु तेरे पगत, तेरे दिदार्दी तांग विच तेरे गुण गौंदे रि गुर की आग्या मन मैं सहे, आपस को करकचना जणावे, हर हर नाम रिदै सद त्यावे, मन बेचाय सत्गुर के पास, ते सेवक के कारज रास. जडा सेवक सिख्या दिखातर गुरु दे कारवेच पाव गुरु दे दरते रिंदा है, ते गुरु दा हुकम मन बेच मनदा है, जो अपने आपनू बड़ा नी जिताओधा, प्रभु दा नाम सदा हिर्धे वेच्ते होधा है, जो अपना मन सद्गुरु अग्ये वेच पर आप गुरु दे हवाले कर दुन्दा है, उस सेवक दे सारे कम सिरे चड़ जानते हैं, सेवा करत होए नहकामी, तिसको होत प्रापत स्वामी, अपनी किरपा जिस आप करे, नानक सो सेवक गुर की मतले, जो सेवक गुरु दी सेवा करदा होया, किसे फाल दी ख्वाश नी रखदा, उसनों मालक प्रभु मिल पेंदा है, जिसते प्रभु अपनी मेहर करदा है, पंजमे पाशा केंदे हन, कि ओह सेवक सादगुरु दी सिख्या लेंदा है, एक शवद विच गुरु साफ कैर है हन, गुर सेवा ते सदा सुख पाया, हौम मैं मेरा ठाक रहाया, गु जर कपाट खुला वनिया, गुरु दी दसी सेवा दी राही, मनुख सदा आत्मक अनन्द मानदा है, हौम में ते मम्तानू रोक के वासवेच रखदा है, ते गुरु दी सिख्या उत्ते तोर के, उस दे अंद्रों माया दे मोद अहनेरा दूर हो जन्दा है, उस दे माया दे मोदे ओहो करडे के वाड खोले जान देहान जिनावेच उसदी सूरत जकड़ी पईसी हो या पुला चुकांदी खेमा बक्षणी जी दासनु आग्या देव वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की फते